बहु हो तो भाईया हमारी प्रीता जैसी हो भगमान ने इनको इतना शातिर दिया है कि हर प्रॉब्लम का सिल्यूशन यह निकाल लेती है यह और सामने वाले को पता भी नहीं लगता कि यह कितने प्यार से अपना काम करा गई अब देख लीजे ना प्रीता की ननत जो है उनके आराम से मना लिया आईए दिखाते हैं सबकी होली तुमारी वज़े से बेरंग हो जाएगी तो फिर मुझे शायद अच्छा लाइए फिर मैं कोश्च होगी और बाकी कोई भी जादा कोश नहीं होगा ग्रेट गोईं क्रितिका जो मेरा प्लान था तुमारे थूँ सक्सेस्पुल हो रहा है तेड़े को सीधा कैसे करना है ये प्रीता के अलावा भला कौन अच्छे से जान सकता है समझ सकता है अब देखिए घर में होली हो रही है लेकिन क्रितिका उदास बैठी है क्योंकि प्रित्वी जेल में है करन भाईया आए उसे मनाने के लिए लेकिन बात बनी नहीं भाई बहन की बात प्रीता ने सुनी और फिर देखिए उसने कुछ ऐसी चाल चली के खुद बखुद कृतिका चली गई होली खेलने के लिए वाकिए आज मैं बहुत खुश हूँ प्रित्वी जेल में है और वो भी होली के दिव पर मैं उससे मिलकर ये ज़रूर बताना चाहती थी कि देखो तुम यहाँ जेल में होली काट रहे हैं और तुमारे बीबी घर की जेल में होली काट रहे हैं अर तुम होली नहीं मनाओग तुमारे बाहर नहीं निकलोगी तो जेल में और प्रित्वी जो हुए और प्रित्वी जी जेल में है और प्रितिका लफ प्रित्वी कि इतनी बुराहियां कि उसे चिड़ मज गई फिर क्या उसका फंडा काम कर गया और देखिए एक ऐसे कृतिका जो अब तक कह रही थी कि होली नहीं खेलूंगी फिर मैं अकेली हूँ वो सीधे होली खेलने चली गई अब बहुरानी की ये चाल एक कोई समझे या ना समझे हम तो समझ गए हैं और शायद लगता है ये करन भी समझ जाएगा क्योंकि करन भी तो प्रीता को अच्छे से जानता है समझता है और इस होली जैसा की आपने देखा होगा इनके दिल भी मिलने वाले हैं अब प्रित्वी तो जेल में है तो ये इत्मिनान के साथ होली खेलेंगे क्योंकि इन्हें लग रहा है कि किसी की बुरी नजर अब इनके घर पर नहीं है लेकिन प्रीता जरा नताशा से बच कर रहना क्योंकि वो है न वो आपके रंग में भंग जरूर डालेगी ABP News Report ABP News आपको रखे आगे